ओके दोस्तो आज हम बात करने वाले ऐसे best smart phones जो दोस्तो आपको 16,000 रुपे में मिलने वाले इस टेंड इंडियन मार्केट में जी हाँ दोस्तो आप confusion होगी कि 16,000 क्यों 20 क्यों नहीं या फिर 15 क्यों नहीं दोस्तो अगर आप 15,000 की नीचे की रेंज में phone ढूंड रहे हैं तो आप 1000 रुपे एक्स्ट्रा खर्च करके काफी सारे अच्छे features ले सकते हैं अपने smartphone में आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो 15,000 खर्च तो कर रहे हैं लेकिन 1000 रुपे एक्स्ट्रा खर्च करके एक भड़िया smartphone भी वो चुन सकते हैं तो चलिए फटा फट लिस्ट की सुरुवात करते हैं हमाई लिस्ट में दोस्तो सबसे पहला smartphone जो आता है वो है दोस्तो Realme की branding के साथ Realme P1 जी हां P Pro भी आता है एक smartphone उसकी कीमत थोड़ी जादा है हम P1 की बात कर रहे हैं ये phone दोस्तो April 2024 में इंडियन मार्केट में आया है तो जादा पुरा नहीं तो of course है नहीं साथ ही दोस्तो अगर हम बात करें इसके detail specification और price की जिससे आप समझेंगे कि ये smartphone best क्यों है और इस range में क्या कर रहा है तो price की दोस्तो बात करें तो जैसे कि मैंने बात करें तिल वीडियो के सुरू में ही तो इसकी कीमत है 15,999 पे 6 GB RAM 108 GB storage जो की इसका base variant है चाहें तो आप इसके और दो जो variant है उनको भी ले सकते हैं जिसमें आपको दूसरा जो variant है RGB RAM और 256 GB storage जिसकी कीमत 16,999 है और जो आखरी variant है RGB RAM 256 GB storage उसको आप ले सकते हैं 17,999 रुपे में यह तो वही बात है 1000 रुपे एक्स तक खर्च करते रही और आप variant बढ़ाते रही है पस यह ही कहना चाहूँगा लेकिन हाँ 15,999 में अच्छी चोईस P1 आपके लिए हो सकता है तो सबसे पहले में आता हूँ पॉसेसर की तरफ तो इसमें मिलता है MediaTek का Dimensity 7050 चिप सेट तो यह केमिंग के लिए तो आपकॉस पॉसेसर कमाल का है इस रेंज की बात कर रहा हूँ 20,000 तक की रेंज की तो केमिंग के लिए पॉसेसर अच्छा दिया गया है इस स्मार्टफून के अंदर साथ ही दोस्तो इसमें 6.67 इंच का एक AMOLED पैनल डिस्पले दिया गया है जो की दोस्तो 120 Hz के रिफरेस्टेट के साथ आता है इस फोन में सो डिस्पले भी अपकॉस अच्छी इस फोन मिल जाती है तो साथ इती दोस्तो इस स्मार्टफून मेरें बैक में कैमरे के दो सैंसर बी हैं जिसमें में दोस्तो दिया गया है 50 medium का और 2 medium क्रोम सैंसर इसमें देखने को मिलता है दो इस sensor बैक में है नेकिन quality से कोई समझ जाता नहीं है वो आपको अच्छी मिलती है इस smartphone में camera कौन सा best आएगा वो वीडियो में आखरी में बात करता हूँ उसी के साथ इसमें फ्रेंड में भी 16 में एपिक्सल का selfie वाला camera दिया गया है punctual design के साथ साथी 5000 mm की एक बड़ी powerful बैटरी है जो की आपके 45 वोल्ट fast charging support के साथ आती है realme अभी भी adapter box में दे देता है तो आपको कोई चिंता करने की वाली वातनी है लगसे लेना नहीं पड़ेगा साथी साथ दोस्तों इस smartphone में आपको देखने को मुलता है उनमें से एक है realme P1 यह हमाई लिस्त का दोस्तों पहला smartphone है realme P1 अब बात करते हैं लिस्त के second best smartphone की सेकंड smartphone दोस्तों हमारा आप आता है nothing की branding के साथ nothing का CMF phone 1 phone दोस्तों design के मामले में features के मामले में सभी में काफी अच्छा देखने को मिलता है इसका जो base variant है वह तो वह हमारी लिस्त के अंदर जो range हम बात करें वही है 15,999 पे 6GB RAM, 103GB storage के साथ जो इसका second variant है वह दोस्तों मिलता है आपको 8GB RAM, 103GB storage, 17,999 पे का जिसका कोई मतलब नहीं बनता उसको आप मन लीजेगा जो आप base variant है उसको आप जिले सकते हैं लेकिन आप इसका second variant मत लीजेगा वो नहीं करता हो इस कीमत में, deserve नहीं करता साथ ही इसके अगर हम बात करें features की वो अच्छे दियेगा इस phone में अंदर सबसे पहले मैं बात करूँ इसके position की तो Mediatek का Dimensity 7300 इसके अंदर chipset मिलता है performance speed लगबग लगबग उसी Realme के P1 जैसी ही देखने को मिलती है साथ ही इस phone में आपको देखने को मिलते हैं दो sensor back में जो की काफी अच्छे design के साथ आते हैं, 50 का main और 2 का micro lens, front की बात कहें तो वहाँ 16 अपिसल का पंचोल डियाइन वाला selfie camera दिया गया है, इसका जो UI वो काफी जबरजस्त है, वो इसके लिए सबसे बड़ा plus point है, ना थींक का phone 1, यानि की CMF phone 1 साथ ही दोस्तों, इस phone में पांच अने मेच की बैटरी, 33V fast charging support मिल जाता है, महीं इस phone में दोस्तों, in display फिंग पे scanner भी दिया गया है, और साथ ही इसमें मिलता है 2TB storage का expand करने का option, जी हाँ, और UFS type 1 की 2.2 जी हाँ, ये थोड़ी, मैंने कहा था न, कोई-कोई phone देता है 3.1, P1 देता है, ये नहीं देता है ये हमारा phone काफी जबज़ज़त है, camera की बाद में वीडियो के आखरी में करूँगा कि कौन सा best है, overall performance इस phone की भी काफी अच्छी देखने को मिल जाती है अब बात करते हैं लिस्ट के final और आखरी phone की, फिर दोस्तों conclusion पहेंगे कि best आपके लिए कौन सा रहेगा कि अगर आप confused हो रहे हैं तो वैसे अगर आप confused नहीं हैं तो आप branding देखके आप best अपने आप भी चुन सकते हैं, लेकिन आप नहीं चुन पा रहे हैं तो इसलिए वीडियो को थोड़ी सी देर और देख लीज़गा सो हमारी लिस्ट का दोस्तो जो आखरी फोन है वो ब्रैंडिंग में मेर को लगता है सबसे best आ जाता है क्योंकि यह काफी पुरानी ब्रैंडिंग हो चुकी है, जी यहां दोस्तो हम बात करें हैं Redmi की ब्रैंडिंग, यानि Redmi के Note 13 की, फोन काफी जबरजस्त है, डिजाइन भी, पॉफरमेंस भी और फीचर्स भी साफ काफी अच्छे मिलते हैं, बात करते हैं दोस्तो इसकी लॉंचिंग की तो वो इसकी है जनवरी 2014 की, यहनि कि इसी साल यह लॉंच चुआ है तो पुराना यह अपकोस नहीं है, तो इसलिए फोन तो काफी जबरजस्त है, चलिए इसके बात करते हैं प्राइस की और साथी डीटेल स्पेसिविकेशन की, तो शुरुआ दोस्तो प्राइस से करते हैं, अब प्राइस दोस्तों मैं पहले आपको बता दूँ, यह प्राइस में फ्लिपकार्ट की बात कर रहा हूँ, ओफिशल पार्टनर इसका Amazon है वैसे, फ्लिपकार्ट पर प्राइस थोड़ी कम देखने को मिल रही है तो इसलिए प्राइस में उसके ले रहा हूँ, आप Amazon से लेते हैं, तो आपको थोड़ा समयगा मिल जाएगा, क्योंकि ओफिशल पार्टनर है, तो उसी प्राइस देख रहा है, यहाँ पर अलग-अलग सेलर, अलग-अलग कीमत पर आपको मिल जाते है, फिलिपकार्ट का ज 12GB RAM और 256GB स्टोरेज, उसकी कीमत अभी 18,400 रुपे रख रख की है, जी हाँ, फिलिपकार्ट के उपर, और जुसका आखरी विरिंट है, 12GB RAM और 256GB स्टोरेज, आप मानें कि उसकी कीमत रख रख की है 18,700 रुपे, यानि कि कोई खास फरक आपको देखने नहीं मिल था, 8GB और 12GB वाले पर, तो ये तो दोस्तो फिलिपकार्ट के उपर मिलना है, क्योंकि वो ओफिशल पार्टनर इस फोन का नहीं है, एमजोन के उपर ओफिशल पार्टनर है, तो आप चाहें तो वहां से ले सकते हैं, लेकिन अगर आप सस्ते में रिखने चाते हैं, तो इधर से भ पॉसर के मामले में इन लिस्ट में, साती दोस्तो इसमें मिलती है 6.67 इंच का एक AMOLED पैनल डिस्प्ले, जो कि दोस्तो आपको देखने को मिलता है 120Hz के रिफ्रेस्टेट के साथ, बैक में कैमरे के इसमें 3 सेंसर दिये गए हैं, हमारी लिस्ट का एकलोथा फोन जिसमें 3 से कैमरे के हैं, पचास का महीन है, आठ का अल्टर वाइट और दो का माईग्रो लेंस दिया गया है, फ्रंट की बात के हैं, तो वहां 16 में पिक्सल का पंच होल डिजान वाला कैमरा दिया गया है, साथी साथ एक पांच रमेंच की बैटरी है, 33 फूर फास जाजिंग सपोर्ट मिल जाता है, 1TB स्टोरेज एक्स्पेंड करने का ओप्सन है, UFS 2.2 स्टोरेज टाइप मिल जाती है, साइड माउंट फिंग पे स्कैनर मिलता है, और डॉल्बी अटमस्वेर साउन क्वालिटी, सो ये दोस्तों हमाई लिस्ट के हैं, टॉप 3 बेस्ट स्मार्ट फोन, कैमरे की कॉलिटी, यानि की फोटोग्राफी के मामले में, CMF या फिर Realme को आप चुन सकते हैं, अगर आप फोटोग्राफी के लिए फोन ले रहे हैं, वीडियोग्राफी के लिए भी अपकॉस, क्योंकि ये 1080p तक तो 60 fps में भी रिकॉर्ड कर लेता है, CMF, तो इसके लिए भी फोन अच्छा है, और साथ ही अगर मैं ओवरल पॉफॉमेंस की भी बात करूं, तो मेरे असाब से आज कल जो चल रहे हैं फोन, तो Redmi के फोन थोड़े से सेल कम हुई है, इंडिया के अंदर, तो क्यों ये वो एक वज़े हो सकती है, लेकिन ओवरल एक बैस फोन, मैं इस तम रिकॉमेंड करूंगा आप लोगों को, Nothing का CMF Phone 1, सारी चीज अच्छी दे गई है, कैमरे से लेकर, डिजाइन से लेकर पफुमेंस, सबी चीज अच्छी है, उसका जो UI वो जब अच्छा होगा, आपकी च कमेंट कर सकते हैं, या अब भी भी आपको confusion रहेगी, तो थोड़ा सा परिसानी जेलिए, और comment box में comment डालिए, किस फोन में आप confused हो रहे हैं, अच्छा ही है, बुरा ही है, जो भी है, आपको पूछ सकते हैं, मेरे खाल, एक से दो गंटे बाद आपको जवाब मिल जाएगा, आपके किसी भी कमेंट का, सो दोस्तो भस, आज की वीडियो में इतना ही, वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को दोस्तो करें सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को दोसरो जोड़ से ही दबादें, मिलेंगे एक और नहीं कमाल की